अरे बेटा तेरी बीवी ने तो घर को जासूसों का अड़ा बना दिया है जब देखो ये हमारे उपर शक करती रहती है जासूसी करती रहती है हमारी क्या हुआ मा अब किस चीज का इल्जाम लगा दिया आपके उपर क्या बताओ बेटा उसने थोड़ी दर पहले पूरे घर में सफाई की थी पोच्छा लगाया था अच्छा वो तो रोज लगाती है मा इसमें नया क्या है अरे सुन तो सही पहले जब उसने पोच्छा लगाया तो मैं अपने कमरे में जाने लगी और उसने मुझे देखा नहीं तो क्या हुआ मैं कुछ समझ नहीं पा रहा हूँ तो ये कि मेरे पैराओ के निशन जमीन पर छप गए अच्छा तो इस बात पर आपको उसने सुना दिया नहीं बेटा इस बात पर नहीं तो किस बात पर फिर अच्छा तो सुन सरला कबिल को कुछ देर पहले घटिट बात सुनाती है पूजा ने अभी अभी पूरे घर में पहुचा ही लगाया था कि उसकी सास पूरे घर में नंगे पाउं लेकर फिरे जा रही थी जिसकी वज़े से उसके पैर पूरे घर में छप गए थे पूजा अपने कमरे में जाती है और ड्रोर में से मैंगनी फाइन ग्लास लेकर उन पैरों के निशानों को देखने लगती है उन्हें देखते हुए वो खुढ से बोलती है इस निशान तो कुछ अलग से महसूस हो रहे है लगता है कि कोई चोर गुज़ गया है घर में मैं इनका पीछा करके देखती हूं फूजा उन पैरों के निशानों का पीछा करने लगती है और पीछा करते करते वो सरला की कमरे के पास चली जाती वहाँ पहुँचकर वो खुद से बोलती है ये क्या पैरों के निशान तो मा जी के कमरे के बाहर आकर खतम होगे इसका मतलब वो शक्ष मा जी के कमरे के अंदर गया मैं अभी जाकर देखती हूं पहले खुद के लिए कातियार तो लेकर आती है पूजा रसोही में जाती है और वहाँ से बेलन लेकर आती है और फिर धीरे धीरे वो सरला की कमड़ी का गेट खोलती है और चुपके से अंदर देखती है तो उसे अंदर सरला के सिवा और कोई नजर नहीं आता सरलाभी गधे घोडे पेच कर सो रही होती है फिर वो अंदर आती है और खुद से बोलती है यहां तो कोई नहीं है, माची भी बड़े आरांज से सो रही है फिर वो किसके पैरों की निशान थे? पूजयतना कहती है कि उसकी नजर उसकी सास के पैरों पर जाती है वो उन्हें और अच्छे से देखने के लिए अपनी सास के पास जाती है और फिर मैगनीफाइंग ग्लास से उसके पैर देखती है और खुद से बोलती है यही क्या देख रही हूं मैं, बाहर जो निशान थे माजी के पैरों से मैच हो रही है इसका मतलब वो माजी ही थी, जो पूरे घर में चक्कर लगा रही थी मेरी सारी महनत पर आपने पानी ही फेर दिया पूजा खुद से बाते करी रही होती है कि तब ही उसकी सास उठ जाती है पूजा कर वो अपने पैरों के पास बैठा देख कर वो बहुत खुश हो जाती है और उससे बोलती है हाई कितनी अच्छी है मेरी बहू, मेरे पैरों के पास बैठ कर मेरे उठने का इंतिजार कर रही है चल अब तू खड़ी हो, मैं उठ गई हूँ लेकिन माजी, मैं आपके पैरों के पास इसलिए नहीं बैठी थी कि मुझे आपके उठने का इंतिजार करना था तो किसलिए बैठी थी? मैं तो किसी चीज की छान बीन कर रही थी किस चीज की बहू? और तो ये हाथ में क्या लेकर गूम रही है? मुझरिम की, और ये उसे डूणने वाला यंत्र है क्यासा मुझरिम और क्यासा यंत्र? जिसने मेरी की हुई साफ सफाई पर पैर फेरे थे अच्छा तो कौन है मुझरिम, तुझे मिला या नहीं? जी माजी मिल गया, असल में मिल ही गई मिल गई मतलब? वो क्या है न माजी, जब मैंने पैरों के निशान देखे थे तो मुझे लगा था ये कोई आदमी घर में गुज गया है पर जब मैं यहां आई और आपके पैर देखे तो मेरा अंदाजा पूरा गलत हो गया मेरी सारी कैलकुलेशन खराब हो गई जिन्दिगी में पहली बर जब मुझे पता चला कि वो पैर किसी आदमी के नहीं बलके खुद आपकी थे तेरे कहने का मतलब क्या है बहू? मेरे पैर आदमी हो जैसे है मैं यह कहना नहीं चाहती पर माजी आपके पैर आदमी हो से भी बड़े है कोई भी डर जाएगा इन्हें देखकर तो बहू यह क्या तरीका है? अपनी सास की बेस्टी करती है? आवाज नीचे माजी मैं बहरी नहीं हूँ अच्छा आप सोजाएए मैं दुभार पंचला कर आती हूँ ऐसा कहकर पूझा वहां से चली जाती है और सरला अपने बेटे के पास जाती और उसे सारी बाते बताती है तो ऐसा हुआ था बेटा मेरे साथ अरे माँ पस इतनी सी तो बात थी आप भीना फाल तुमें ही परिशान होती हो ये तुझे इतनी सी बात लगती है तुझे पता भी है तेरे पापा को मेरे पैरों से कितना लगाओ था तेरे बीवी ने कितनी आसानी से मेरे पैरों का मजाग बना दिया अच्छा अच्छा मा आप शांत हो जाईए मैं उससे जाकर बात करता हूँ हाँ जल दी जा और उसके दिमाग को ठीका आने लगा करा कपिल पूजा से मिलने कमरे में जाता है वो कुछ बुक्स को ठीक कर रही होती है शेल्फ में कपिल उसके पास जाता है और उससे बोलता है ये क्या कर रही हो जी मैं अपनी बुक्स को ठीक से रख रही हूँ बहुत फैली हुई लग रही थी अच्छा ठीक है आपको कुछ कहना है क्या? असल में हाँ, तुमने मां से क्या कहा उनके पैरों को लेकर? जो कुछ भी कहा सच कहा, पर लगता है उन्हें बुरी लगती देखो, मैं तुमें कुछ कहना नहीं चाता, पर एक बार बस तुम मां से माफी मांग लो जब मीरी कलती है ही नहीं, तुम मैं माफी किस बात की मांगू? माफी मांगने से तुम छोटी नहीं हो जाओगी उन दोनों में बहुत देर तक इस चीज को लेकर बहस चलती रहती है पिर आखिर में दोनों इस नतीजे पर पहुंचते हैं कि पूजा सरला के पास जाकर उससे माफी मांग लेगी पूजा अपनी सास के पास जाकर उससे बोलती है देखिये माजी, मुझे आपसे वो सब नहीं कहना चाहिए था मुझे माफ कर दीजे कोई बात नहीं भहू, चल अब तुमें ले खाना बना दे जल्दी से बहुत भूक लगी है ठीक है माजी, अभी लाती हूँ पूजा सब के लिए खाना बनाने चली जाती है तो वो जैसे ही किच्ण में जाती है तो सामने स्लिप पर एक गिफ्ट रखा होता है अगर वो ही लाया ना, तो उन्होंने मुझे ये कमरे में क्यों नहीं दी या रोसोई में क्यों रख दी मैं उनसे बात करूँगे, इसको लेकर पहले खाना बना लेती हूँ पूजा उस ड्रेस को वापस पैक करके रख देती है और खाना बनाने लगती है कुछ देर बाद सब लोग मिलकर खाना खाते है खाना खाने के बाद सर्ला अपने कमरे में वापस चली जाती है और आराम करने लगती है अब पूजा कपिल से बोलती है खाना कैसा था? बहुत अच्छा था जान ठैंक्यू अच्छा आप कमरे में चलीए मैं अभी आती हूँ आपसे कुछ बात करनी है ठीक है आप बताती हूँ आप चलीए तो सही ठीक है जल्दी आजाना कपिल अपने कमरे में चला जाता है और पूजा की बात के बारे में सोचने लगता है यार ऐसी क्या बात हो सकती है पूजा की टोन काफी सीरिस लग रही थी बोलते वक्त लगता है आज उसे फिर से मेरे साथ चासूजी का खेल खेलना है खेल बेखते हैं क्या कहेगी वो इतने में वो आती है मैं थोड़ा आराम कर लेता हूँ कपिल बैट पर लेट जाता है और पूजा के आने का वेट करने लगता है लेकिन पूजा नहीं आती और इतने में कपिल को नींद आ जाती है और वो सो जाता है उसके सोने के बाद पूजा कमरे में आती है और कपिल को सोता हुआ देख कर फिर वो खुद से बोलती है, अच्छा हुआ ये सोगी, अब मैं अपनी तहकीकात अच्छे से कर सकती हूँ, पहले तो वो ड्रेस पहन लेती हूँ, फिर इन्हें उठाऊ उठी, फिर पूजा वो ड्रेस पहनती और कपिल को जगाती है, कपिल उठ जाता है, वो पूजा को अगर मेरी ले लाए थे तो मुझे क्यो क्यों नी दी, क्यों नी चैन्मे लिए, लग रही थी, जभ मैं इसे लेकर आया था, तो इसे वहीं रखकर भूल गया, इसलिए तुम में ये किचन में मिली है, जूट मत बोलो, बताओ कौन है वो, यर कैसी बाते कर रही हो तुम, त तोड़ा तो यकीन करो मेरा अरे कैसे करू यकीन इससे पहले भी तो कभी मेरे लिए कुछ ले कर नहीं आए और अब लाए भी तो किचन में रग दिया इससे तो यहीं लगएगा ना कि आप ये किसी और के लिए ले कर आये थे यार मुझसे तो बहुत बड़ी गलती हो गई है मैं तुम्हारे लिए कुछ लेकर आ गया इससे अच्छा तो यही होता कुछ लेकर ही नहीं आता कम से कम यह इल्जाम तो नहीं लगता देखा, खुदी बोल दिया ना कि मेरे लिए नहीं लएओ, मुझे पता था पहले से ही तुम्हें जो सोचना है सोच लो मुझे नीद आ रही है, मैं सोने जा रहा हूँ तुमारा मन हो, तुम भी सो जाना ऐसा कहकर कपिल सो जाता है और थोड़ी देर बात पूजा भी उसके पास आकर सो जाती है स्लिप मिलती है, जो कि उस ट्रेस की होती है जिसे वो पूजा के लिए लेकर आया था उस स्लिप के ओपर पूजा के नाम से बिलिंग हो रगी थी जिसको पढ़ने के बाद पूजा के सारी शख दूर हो जाते है फिर वो कपिल के आने का इंतिजार करती है शाम का जब वो वापस आता है तो पूजा उसकी गले लगकर उससे बोलती है मुझे माफ कर दीजिए कपिल जी मैंने आप पर शक किया अब मुझे पता चल गया कि आप वो ड्रेस अच में मेरे लिए ही लेकर आए थे अच्छा तुम्हें पता चल गया अब तो कोई शक या शिकवा तो नहीं है ना तुम्हें मुझे से अरे नहीं नहीं बिल्कुल भी नहीं चलो अच्छी बात है अब अगर आपका हो गया हो तो थोड़ा सा खाना खा लें जी जरूर फिर वह दोना खाना खानी के लिए डैनिंग टेबल पर बैठ जाते हैं और खाना खाना शुरू करते हैं खाना खाते खाते पूजा कपिल को घूरने लगती है तो कपिल उससे बोलता है क्या हुआ ऐसे क्यों देख रही हो यह आपकी शर्ट पर लिपिस्टिकर निशान कैसे आया यह कहां से आया यह क्या यार तुम फिरू शुरू हो गई मजाग कर रही हूँ यार मैं जानती हूँ यह मेरा ही है अभी जब आपकी गले लगी थे ना तब लग गया था तुम ना ये हिंदी सीरियल देखना बंद करो वरना एक दिन हम सब पागल हो जाएंगे ओ आप बीना कितने क्यूटो चलिए जल्दी से खाना खालीचे फिर आपके लिए सर्प्राइज रखा है कमरे में अच्छा जी ठीक है अभी खा लेता हूँ इसके बाद पुझा कभी अपने पती पर फाल्तु में ही शक नहीं करती थी अब सब लोग खुशी से रहने लगते हैं ममता की बहु रिया सावली होने के साथ अपने साथ देख में एक रुप्या नहीं लाती तो क्या वो अपने साथ अच्छी किसमत लाई जिससे उसकी साथ उसे अपना लेती है या फिर ममता को दहेज में पैसे वाली बहु चाहिए थी जिसकी वज़़ से ममता अपनी बहु के साथ क्या करने वाली थी चलिए जानते हैं इस कहानी में रिया की शादी को 5 दिन हुए हैं और इन 5 दिनों में ही ममता अपनी बहु रिया को कहीं ताने दे चुकी थी क्यूकि रिया का रंग थोड़ा साबला था और तो और उसकी घरवालों ने कोई दहेज भी नहीं दिया था ऐसे में ममता कोई मौका नहीं छोड़ती थी रिया को ताने देने का एक रोज सुभाव 5 बजे ही ममता अपनी बहु के कमरे का दरबादा पीटते हुए रिया से कहती है बहु उठी नहीं तू अभी तक यही तेरा ससुराल है तेरे बाप का घर नहीं जो अब तक सोई हुई है तभी रिया अपनी सास के आवाज सुनकर अपनी कमरे से निकल कर आती है और अपनी सास से कहती है मा जी मैं आ ही रही थी हाँ हाँ मुझे पता है चल अब जाकर खाना बना रिया अपनी सास के कहने पर खाना बना रही होती है कि तभी कुछ समय बाद ममता को एक कॉल आता है जो लड़की बालों का कॉल था ममता की बेटी रोहानी के लिए जिसका रिष्टा करीब दो सालों से हो नहीं रहा था और ये सुनकर ममता खुशी से अपने बेटे रोहित से कहती है रोहित अपनी रोहानी का रिष्टा पक्का हो गया लड़की वाले मान गये हैं उन्हीं लड़की पसंद है ये बहुत अच्छी बात है मा, मैं तो बहुत खुश हूँ, अपनी छोटी की शादी है पास में बैटी रुहानी भी, अपनी मा से कहती है मा, भावी के आने से अपने घर में कई कुश कबरी आई है भले ही भावी दहेज में तुझ भी न लाई हो लेकिन वो अपने साथ दहेज में किस्मत बड़ी भाकिशानी लाई है वो क्यों किस्मत लाई के साथ उसके आने से नहीं हुआ है ये सब ये तो हमारे अच्छे कर्मो कफल है मा, मुझे भी लगता है कि रिया अपने साथ में दहेज में किस्मत लेकर आई है जब इसका चहरा ही इतना काला है तो उसकी किस्मत कौन सी अच्छी होगी जैसी शकल वैसी किस्मत मा, अगर भावी की जगा मैं होती तो भी क्या आप ऐसे ही बोलती ऐसे कैसे हो जाती तो सावली या फिर काली उसकी तो पैदाईशी ही ऐसी है घरवालों का ये मानना था कि रिया की किस्मत अच्छी है उसके आने से बहुत सी चीजे अच्छी हुई है लेकिन ममता ऐसा नहीं मानती थी देशाम जैसे ही रोहित ओफिस से घर आता है पैसे ही वो सबसे पहले रिया को मिठाई खिलाते हुए कहता है रिया आप तो मानना ही पड़ेगा कि वाकई तुम दहेज में अपने साथ भागे साली किस्मत लेके आई हो पहले बताओ तो किस खुशे में मिठाई खिला रहे हो मेरा पर्मोशन हो गया है सच ये तो बहुत अच्छी बात है भया हमारे साथ भी खुश्या बाट लो हाँ क्यों नहीं मा ये आप खाओ और ये तेरा चोटी ममता को तो इस बात का बहुत बुरा लगता है कि रोहित पहले रिया को मिठाई खिला देता है उसे नहीं जिस पर ममता रोहित से कहती है जा जाकर अपनी बीबी को ही खिला और उसके ही गुनगा मा खुशी के मौकी पे क्या लेकर बैठ जाती हो ये सब उपर वाले की महरवानियां कोई किसी की किसमत का नहीं खाता और इसके किसमत से सो कुछ भी होने वाले भी हो तो पहले ही कुछ अशुब हो जाए माar हमने ये थोड़ी ही कहा था कि हम भावी किसमत से जी रहे है हमारी कहने का मतलब था कि उनकी किसमत अच्छी है और उनका इस घर में आना शुब है ये बाते चल ही रही होती है तब ही ममता से मिलने कांता आती है जो कि ममता की पडोसन है और वो रोहित के हातों में मिठाई का डबा लिए देखकर रोहित से खहती है किस खुसी में मिठाई खिला रहा है इसका प्रमोशन हुआ है इसकी महनेश से और ये कह रहा है इसकी बीवी के वज़े से इसका प्रमोशन हुआ है क्योंकि वो दहेज में कुछ नहीं लाई लेकिन किसमत जरूर लाई है हाँ, सही तो कह रहा है रोहित तेरी बहु देहेज में कुछ लाए या ना लाए किसमत तो जरूर लाई है तभी तो तेरी बेटी का रिस्ता भी पक्का हो गया है और अब रोहित का परमोशन भी हो गया है तो किसमत तो तेरी बहु की बाकेई में अच्छी है तू भी इनके साथ शामिल हो गई मैं तो सची कह रही हूँ जो मुझे दिखा वरना इतने सालों में तो मैंने कुछ अच्छा नहीं सुना तेरे घर के बारे में अगले दिन मम्ता आंगन में बैठी होती है तभी रिया को पोछा लगाता हुआ देख कर मम्ता अपनी बहु को ताने मारते हुए गहती है मेरे घरवाली तो पागल हो गए है ना जाने किस्मत किस्मत लेकर बैठे हैं इनके बाप ने दहिस तो दिया नहीं किस्मत कहां काहा से देंगे मम्ता वहाँ से उठकर केट केट बहु ही जा रही होती है तभी रिया अपनी सास से घःती है मा जी आप अपने कमरे में चली जाएगे क्योंकि वहां मैंने पूछन लगा दिया है हाँ हाँ अब तो कुछ समय बादी मुझ पर भी हुकुप चलाने लगी थी जैसे ही ममता अपने कमरे में जाने लगती है वैसे ही वो बहर शोर सुनती है कि किसी ने कांता की चैन छीन दी है ये सुनकर ममता हैरान रह जाती है क्योंकि कांता तो ममता के घर आ रही थी लेकिन उससे पहले ममता दरबाजे पर बैठने जा रही होती है ऐसे में ममता अपनी चैन को देख कर खहती है आज तो जान बज़ गई नहीं तो कांता की जगर मीरी चैन जाती क्या सच में मेरी बूँ अपने दहज में किसमत लाई है उसके कहने पर ही मैं कमरे में गई नहीं तो घर से बाहर जा रही थी ममता ये सोची रही होती है कि तभी कांता रोते हुए ममता की पास आती है और उससे कहती है ममता देख में तेरे घर के पास ही आ रही थी लेकिन दो बाइक पर चोर आए और उन्होंने मेरी सोने की चेन गले से खीज ली सुनी मैंने तेरी सारी बाते अगर आज तू नहीं जाती तो मैं भी बाहर जा रही थी लेकिन बहु ने कहा कमरे में चले जाओ और मैं कमरे में चली गई और तू कहती है कि तेरी बहु की किस्मत बहुत बुरी है वो तो अपने साथ देहेज में वाकई खुशिया लेकर आई है तुमान या ना मान लेकिन मैं तो लुट गई बरबाद हो गई ममता अब क्या करूं मैं रोने धोने से कुछ नहीं होगा जो हो गया सो हो गया सोच तेरी जान तो बच गई ना अब जैसे ही ये बात रोहित और रोहानी को पता चलती है वो भी रिया की किस्मत का होना बता रहे थी कि वाकी रिया की किस्मत इतने ही अच्छी है लेकिन ममता तो अभी उसकी किस्मत को क स Noah heard violet श्रॉल की शिकार हो जाने के बाद ममता अपनी वह रिया से कहती है काम हो तो जा जाकर मार्कित से सबजी ले करा माजी वो थोड़े कपड़े धूने हैं वो कड़ लेती हूं उसके बाद ही जाओंगी आकर घर का काम हो जाएगा तू पहले बाहर का काम निप्टा ले रिया अपनी सास की बात ना मानकर कपड़े दूने में इसी हो जाती है और कुछ समय बात ममता सीडियों से उतरते हुए एक बार पिर रिया से कहती है बहु तुझे मैंने कहा ना कि जाकर मार्किट से सबजिया लिया शाम हो जाएगी बस माजी कपड़े छट पर डाल दो फिर मेरा काम हो जाएगा ये कहकर रिया छट पर जाही रही होती है और ममता नीचे आ रही थी तभी ममता कांता की अवाद सुनकर जल्दी जल्दी सीडियों से उतरने की कोशिश करने लगती है और वो गिरने ही वाली होती है कि तभी रिया अपनी सास को लड़कडाते हुए देखकर उनका हाथ पकड़ लेती है और रिया अपनी सास को बचा लेती है दूसरी तरफ से कांता भी घर आती है तो ममता को देखकर कहती है ध्यान चे ममता ये देखकर ममता कि वो गिरने से बच गई और उसकी और अब दोनों ही नीचे आते हैं और कांता ममता से कहती है देखा तुने मैंने कहा था ना कि तेरी बहु देज में कुछ लाई हो या ना लाई हो लेकिन अपने देहज में इतनी अच्छी किसमत लाई है हाँ आज मैं मान गई कि मेरी बहू ने दहेज के सामानों से मेरे घर को नहीं भरा लेकिन उसकी अच्छे किस्मत से इस घर में खुश्या ही खुश्या है इस तरह ममता को हैसास होता है कि उसकी बहू दहेज में किस्मत लाई है और उसके आने से उसके घर में सिर्फ खुशियां ही आई है उशा जितने ही महंती थी उसके बहु रुबे उतने ही कामचोर थी ऐसे में अब उशा अपने बहु को इस कामचोरी से महंती कैसे बना पाएगी ये देखना काफे ही दल्चस्प होने वाला है तो चलिए शिरू करते हैं आज की इस काहनी को जिसमें कामचोरी की हद्तों तब हो जाती है जब दो दिन तक बहु के नेल पेंट सूखने के बहाने ही चालो रहते हैं उशा अपनी बहु की कामचोरी से परिशान थी लेकिन वो अपनी बहु के बहानों को जानती थी कि कैसे उशा की बहु रूबी काम ना करने के बहाने तलाश थी एक रोज रूबी हॉल में बैठी अपने हाथों में नेल पेंट लगा रही थी तब ही उशा भी हॉल में आती है और अपनी बहु रूबी से कहते है बहु ज़रा टीवी का रिमोट तो बढ़ा दे मेरे आगे मा जी मेरे हाथों में नेल पेंट लगी है आप ही ले लो ना रूबी कोई भी काम करने में इतना कामचोर बन जाया करती के मानो जैसे आज ही उसे हॉस्पिटल से डिस्चार्ज किया गया हो लेकिन किया भी क्या जा सकता था उशा खुद ही उठकर रिमोट लेकर टीवी देखने बैठती है तभी बगल में आकर रूबी भी बैठ जाती है और कुछ समय बाद डोर बैल की अवाज सुनाई देती है जिसे सुनकर उशा रूबी को देखते होई कहती है बहु जाकर देख गेट पर कौन आया है माजी मेरी नील पेंट अभी तक सूखी भी नहीं है मैं कैसे गेट खोलूँगी इतना सुनकर उशा खुद ही उठकर जाती है और गेट खोलती है तो देखती है कि उसकी पडुसन विमला आई है जिसे देखकर उशा कहती है कर ला माजी आप ही बना लोना मैं अपना फेवरेट सीरियल छोड़कर कैसे जाऊं हर काम में रूबी के बाहने पहले से तयार रहते और हारकर उशा घर का सारा काम कर लिया करती देर शाम उशा किचन में रात के खाने की तैयारी कर रही थी तभी वो अपनी बहू को आवाज लगा कर बुलाती है और कहती है बहू तो सबजी बना मैं रोटियां बनाती हूं माजी मुझसे नहीं होगा ना जाने क्यों मेरे सर में दर्ध हो रहा है मुझे चक्कर भी आ रहे हैं शुरू मैडम के ड काना देती हुए कहती है बेटा मैं रूबी को समझाकर ठक गई हूं अब तु उसे कुछ समझ दे क्या हुआ इसे फिर से कआम को लेकर नख कर दिया डर्बी मैं उस्समां काम करने करने लग जाती है मा जाने तो उसके तो रग रग मेना काम चोड़ोना लिखा है अगली सुभा उशा उटकर घर का सारा काम कर लेती है तब अराम से रूबी उटकर अपनी सास से कहती है मा जी खाना क्या बनाओ सपने में क्या है काम हो गया और तू अब उठ रही है अच्छा मा जी मुझे तो लगा था कि अब तक खाना भी नहीं बना होगा इसलिए मैं उठ गई हाँ क्यों नहीं तेरे भरोसे अगर रहूं तो मेरे घर का कोई काम ही नहो ये बाती चल ही रही थी कि तब भी विमला का आना होता है विमला रूबी को देख कर कहती है बहु लगता है तेरी सुबह अभी नहीं हुई है ऐसी क्या बात है जो तू इतनी लेट उठी विमला तू किस से पूछ रही है उसकी सुबह अब हुई है एक नंबर की काम चोर है वो जब मन होता है तब उठती है अपने बात के घर भी ऐसे ही उठती होगी बहु ये तेरा ससुराल है माईका नहीं यहां तो तुझे जल्दी उठकर काम करना ही पड़ेगा न विमला आब बैट इसे समझाना और पत्थर पर सरमारना एक बराबर है विमला आणटी मैं तो समय से ही उठना चाहती हूँ लेकिन न जाने रात में काम करके सोने के बाद नेंधी नहीं खुलती हां रात को पत्थर तोड़ेगी तो सुबा आग कैसे खुलेगी सीधा सीधा कह दे कि मुझसे कोई काम नहीं होता मैं हूँ ही काम चोर ये सुनकर रूबी अपने कमरी में चली जाती है लेकिन रूबी के जाते ही विमला उशा से कहती है उशा देख मैं तुझे कह रही हूँ जितनी तो महनती है उतनी तेरी बहुत आलसी है उसे समझाय कर काम काज नहीं करेगी तो तो कब तक काम करेगी मैं तो समझा समझा कर ठक गई हूँ लेकिन ये सुनने का नाम ही नहीं लेती तू कुछ समय के लिए अपने माय के चली जा, खुद ही काम करेगी तो पता चलेगा अगर फिल भी अपनी आदतों से बाज नहीं आई तो तू इसे सबग नहीं सिखाएगी, तो ये अपने आलस को कैसे छोड़ेगी अब विमला की बात मान कर उशा अपनी बहू रूबी से कहती है बहू, मुझे कुछ समय के लिए अपनी बेहन के घर जाना पड़ रहा है नहीं बहू, घर से सब चले जाएगे, तो घर का ध्यान कौन रखेगा? अब जैसे तैसे उशा अपनी बहू पर घर की रोहित की और उसकी खुद की जिम्मेदारियां छोड़ के चली जाती है ऐसे ही अगली सुभा, रूबी पांच बज़े से उठकर काम पर लग जाती है सबसे पहले रूबी उठकर खाने की तयारी करती है और खुद से कहती है आज कोई आलस नहीं और नहीं कोई काम चोरी, सारा काम मुझे ही करना है, रूबी काम में ध्यान लगा? अब जैसे तैसे रूबी जल्दी जल्दी खाना बनाती है और रोहित का लंच बॉक्स पैक कर देती है ये देखकर रोहित भी रूबी से कहता है क्या बात है आज तो मुझे खाना समय पे मिल गया मुझे तो उमीद नहीं थी कि आज मुझे खाना समय पे मिलने वाला है अब मा जी नहीं है तो काम तो करना ही वड़ेगा मुझे रोहित के ओफिस जाने के बाद रूबी किचन में जाकर बरतन धो रही थी तभी विमला आती है और रूबी को काम करते हुए देख कर रूबी से कहती है बहु आज तो तुने घर का सारा काम जल्दी कर लिया क्या बात है कहीं जा रही है क्या नहीं आंटी जी मा जी अपनी बहन के घर गई है तो मुझे ही करना है, तो सोचा सब को जल्दी कर लूँ बता, तुझे सब कामचोर कहते हैं, तू तो सुबर से उठकर काम करने में लगी पड़ी है वाकई, तू बहुत महनती है आंटी आप बैठो, मैं आपके लिए चाय बना दू नहीं नहीं, बस घर में बहुत काम है, मैं उशा से मिलने आई थी, अब वो है ही नहीं, तो तू अपने ध्यान रखियो ये देखकर विमला को बहुत खुशी होती है कि उसका और उशा का प्लैन काम कर गया ऐसे में विमला अपनी घर जाती है और उशा को कॉल करके कहती है तेरी बहुत तो सुबह पांच बज़े से उठकर घर के काम में लगी हुई है आज तो उसने खुद से मुझे चाय भी पूछी, लेकिन मैंने ही मना कर दिया सच कह रही है कि तू विमला, ऐसा कैसे हो सकता है उससे एक बोतल पानी भी भरा नहीं जाता और तू कह रही है पांच बज़े से उठकर काम कर रही है तू खुद पूछ ले क्या कर रही है बहु, मैं भी तो अभी देखकर आई हूँ उशा को यखे नहीं होता कि उसके कामचोर बहु काम कर रही है अब उशा अपनी बहु को फोन लगा दी है और रुबि से कहती है बहु, तुने घर का काम किया भी है या नई, या अभी तक सोही रही है मा जी सारा काम हो गया, बस नहाने जा रही हूँ सुबा सुबा ठीक तो है या सपने में बात कर रही है ना माजी ना मैं सच बोल रही हूँ सारा काम हो गया है यानि आज तुने काम चोरी नहीं की है तभी वो कॉल कट कर दीती है लेकिन उशा को यकिन नहीं था कि उसकी काम चोर बहु काम भी करेगी लेकिन वो तो घर का सारा काम करके नहाने जा रही थी ऐसे में उशा मन में सोचती है लगता है जिम्मेदारियां जादा ही हो गई है मेरी बहू अचानक से इतनी बदल गई और दो दिन बाद उशा घर आ जाती है और जैसे ही उशा घर आती है तो वो देखती है कि घर में बहुत साफ सफाई है और ये सब देखकर उशा अपनी बहु रूबी से कहती है बहु एक गलास पानी तो ला दे जी माजी अभी लाई ये तो सच में सुधर गई तब ही और चैस करूँ कि ये कोई सपना तो नहीं ये बोलकर उशा अपनी बहु से कहती है बहु ये बैक्स मेरे कमरे में डाल दे और चाय बना देती तो सरका दर्द भी चला जाता जी माजी बस अभी करती हूँ पहले चाय बना दू ये देखकर वाकई उशा को भी विश्वास नहीं हो रहा था कि चार दिन के जिम्मेदारी में रूबी इतनी जादा बदल जाएगी कि वो हर काम खुद ही करेगी लेकिन देर आए दूरस्त आए और रूबी अपनी जिम्मेदारियां संभालने रगी और रूबी भी अपनी सास की तरह ही महनती बन गई दोस्तो अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो इसे लाइक करें शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि कहानी में आपको सबसे अच्छा क्या लगा